जब भी मैं घर से निकलता हूँ यह मेरे पीछे ऐसे ही चलना लगता है बाइट पर मुझे दीरे दीरे चलना पड़ता है कभी कभी क्योंकि यह भी मेरे साथ दीरे दीरे चलता है बहुत प्यारा लगता है यह मेरे प्यारा वीरू दोस्तो आरिफ सारस की दोस्ती जैव विरू से कम नहीं इंसानों की दोस्ती जानवरों और पक्षियों के साथ हम अक्सर देखते हैं लेकिन आरिफ और सारस की ऐसी अनुखी दोस्ती जो पाइक पर भी उसका साथ ना सोड़े उस दोस्ती को आप क्या नाम देंगे सारस और आरिफ की दोस्ती जैसे धर्मेंद्र और अमिताब की आपने जानवरों और इंसानों की दोस्ती के किस्ते तो बहुत सुने होगी और देखे होगी वही कुटों गोडों और इंसानों की दोस्ती तो बहुत ही फेमस है लेकिन इस बार एक पक्षी और इंसान का याराना इन दिनों सुर्खिया पटोर रहा है इन दिनों सोशल मीडिया पर एक सारस और एक इंसान की दोस्ती का वीडियो वाइरल हो रहा है जिसे लोग कुप पसंद कर रहे हैं दोस्तों आपको बता दे अमेठी के गौरी गंज के जामो ब्लॉक शेत्र अंतरगत गाव मंडखा मजरे ओरंगाबाद का मामला है जहां महमद आरिफ और एक सारस की जोडी जैवीरू के तोर पर चर्ची थे एक साल पहले खेतों में यह पक्षी गायल अवस्ता में मिला जिसका पैर तूटा हुआ था आरिफ उसे अपने गर ले आया आरिफ ने उसका इलाज किया उस बेबस पक्षी को भोजन पानी दिया दीरे दीरे पक्षी ठीक हो गया फीर आरिफ ने पक्षी को आजाद किया उसे उसके दोस्तों के पास जाने के लिए छोड़ दिया लेकिन पक्षी ठीक होने के बाद जंगल की और जाने के बजाए आरिफ के संधे में रहने लगा आरिव बाइक से कही भी जाते हैं तो वह सारस उनके उपर हवा में उरता रहता है अभी हैंडशेक हो रहा है और हैंडशेक होने के बाद अभी बाई मुलाकात होगी देखो कितना भीड़ बाई इतना मुतलब बवाल अभी यहां पर शारस पच्छी को अभी निकालने वाले हैं जो की यहां पर रख रख है जो की अंदर आरे भाई निकालने वाले हैं यहां पर आप यहाँ पर आध शक्तियों यह निकाल रहा है आप देश रक्तियों इसके अंदर यहां पर कहए करके रखा है कि कोई जानवर यहाँ पस इसको चेड़कानी न करे तो यहाँ पर बाहर आ रहा है और यह आप देश चाराज की कुछ इसक्षीटि होती है आप देख चकें ते हैं वह यह में लग रहा है काफी ज्यादा घबर आहे हुए है तो इसलिए काफी घबरा रहा है तो इसको अगल बाहर लेकर आ तो चलिए वीडियो फंटी नी देखते रहेगा आप देश होते हो भाई कि इतना जधा क्राउड है बहुत जयदा क्राउड है आप देश लगों काफी ज़्यदा क्राउड है और इतनी जधा भीड भाई आपने कभी नहीं देख पढ़ी होगी आज कि दिन का फीड़र क्यों